नमास्कार दोस्तों मैं आपका दोस्तुनिल यादों आप लोगों कि आपके चलेगर स्टागत आए दोस्तों गूगल एक्षिन की तरफ से मेरा एड्रेस वेरिफेकेशन के लिए पिना चुका है इस वीडियो में आपको बदाने वाला हूँ कि मैंने क्या क्या ऐसे स्टेपस तो इसके लिए आपको Google AdSense में जाके ओप्षेश के लिए ऊप्षन देता है, तो उसके पहले आपको अपना डॉक्उमेंट भी वेरिफाई करना होता है और वहाँ पे अप्लोड करना होता है तो document के लिए आपका pen card, license या passport आप दे सकते हैं address verify कराने के लिए उसके पहले आपके account में 10 dollar minimum होने चाहिए तो आपको check करना है कि आपके account में कितने dollar हुए है तो आप YouTube studio में जाके देख सकते हैं जैसे कि मेरा भी 16.50 dollar हुए है तो मैं यहां से apply कर सकता हूं address verify करने के लिए तो वैसे भी अभी YouTube पे आपको notification आ जाता है उपर कि आपको अपना address verify करा लेजिए तो मैंने तो अपना verify के लिए भेज दिया हुए इसलिए मुझे pin डालने के लिए बोल रहा है तो एक important चीज आपको बताना चाहूंगा कि आप जब address verify करा है तो उसमें आपको क्या-क्या feel करना होता है जैसे कि आप देख सकते कि मैंने क्या-क्या feel-up किया था तो मैंने यहां पर hide किया हुए मेरा address इंपोर्डेंट चीज यह है कि जब आप address भरे तो इसके अंदर आप अपना mobile नमबर जरूर दें ताकि अगर कहां से भी आपको पूरेर आता है आपके post office से या फिर कहीं और से तो आपको call करके आपको यह दे सके उसको problem नहीं हो देने के लिए तो आपको इंपोंडेंट है ध्यान देना है कि यहां पर आप mobile नमबर जरूर दे जैसे आपको यह गूगल एट्सिन की तरफ से पिन verification आ जाता है तो आपको पर verify करूंगा आप लोगों के सामने तो यह verify पर मैंने click किया और मैं अपना pin डाल देता हूं यहां पर verify पर click कर देता हूं यहां पर हमें तीन attempt मिलता है अगर तीन attempt fail होने के बाद भी कोई problem नहीं है यह YouTube हमें हमारे email से verify करा देता है तो मैं यहां पर submit पर click करता हूं और verify कर आता हूं जैसे आप देख सकते हैं कि मेरा address verification successful हो चुका है तो वैसे आप भी इस process को follow करके अपना address verify करा सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद है तो like share जरूर करिएगा और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जाएन